अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, अल्लाह पाक आप सबको आबाद रखे, आमीन सुम आमीन। तो Meri piyari si YouTube family, आप सब भी सोच रहे होंगे काफ़ी दिन से मैंने आप सबको अपने मिनी ज़ू के पौधे नहीं दिखाए, अपने फ्रूट्स नहीं दिखाए, तो मैंने सोचा क्यों ना आज आप सबको झुमका बेल दिखाई जाए, क्योंकि हवा बहुत प्यारी चल रही थी और मौसम काफ़ी प्यारा था, तो मुझे ये फूल काफ़ी प्यारे लग रहे थे। मैंने सोचा क्यों ना आप सबके साथ भी शेयर किया जाए। तो Meri piyari si YouTube family, ये देखें आज हमारे जो पिजन्स हैं ना, जिन्होंने अपने दोनों एग को ख़राब कर दिया था, आज उन्होंने एक फिर से न्यू एग दे दिया। मुझे तो इस एग की बिल्कुल भी खुशी नहीं है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये अब की बार भी इस एग को अच्छे से इंक्यूबेट करेंगे और इसमें से हमें बेबी पिजन नज़र आने वाला है। और ये जो हमारा बेबी पिजन दूसरे वाला था, ये माशाल्लाह पहले से काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है और प्यारा भी है, बिल्कुल अपने पेरेंट्स पर गया है। तो Meri piyari si YouTube family, आप सब बताइएगा आप सबको हमारा बेबी पिजन कैसा लगा। आज मैंने अपने सब पिजन्स को, पैरट्स को डाइट में रोटी दी थी, क्योंकि मैं सोच रही थी काफ़ी दिन से मैंने इनको रोटी नहीं दी और इनकी डाइट को भी, पिजन्स की डाइट को चेंज नहीं किया, तो आज मैंने इनको रोटी दी। और ये देखिए हमारे तीतर, माशाल्लाह हमारे तीतर भी आज शौक से रोटी खा रहे थे, क्योंकि मैंने अभी तक तीतर पे एक्सपेरिमेंट नहीं किया था। स्टार्टिंग में तो फर्स्ट डे जो किया था उसके बाद मैंने स्टिल दाल ही दे रही थी, लेकिन मैंने सोचा क्यों ना अपने तीतर को भी आज रोटी दी जाए और देखा जाए कि तीतर रोटी को खाते हैं। और हमारे तीतर ने आज मुझे सरप्राइज़ कर दिया माशाल्लाह। आज जैसे ही मैंने इनकी डाइट को इनके पास रखा तो हमारे तीतर पहले तो खिड़की से बाहर मुंह निकाल कर खाना स्टार्ट हो गए, फिर उसके बाद उन्होंने बाहर आकर खाना शुरू कर दिया। यानी कि मैं उनके पास खड़ी थी तो वो बिल्कुल भी डर नहीं रहे थे, अपने केज से बाहर आकर खा रहे थे। फिर मैंने उनको उनके केज में उनके खाने को दिया और मैंने अपने सब मिट्ठू को, सब पैरट्स को भी आज डाइट में रोटी ही दी। लेकिन आप सबको पता है ना कि मिट्ठू मेरा कुछ लाडला है, तो मैंने मिट्ठू को रोटी के साथ वाटरमेलन भी दिया था, क्योंकि आप सबको पता है मिट्ठू की जो बातें हैं, मिट्ठू की जो शरारतें हैं, वो मुझे काफ़ी अच्छी लगती हैं। मिट्ठू की बातें तो आप सबने अभी तक नहीं सुनी, लेकिन मैंने तो सुनी है, तो इस वजह से मिट्ठू मेरा थोड़ा सा लाडला है। अभी तो हमने अपने मिट्ठू का बहुत प्यारा सा नाम भी रखना है। कुछ मसरूफियत की वजह से अभी मैं अपने pets के नाम नहीं रख पा रही। जल्द ही इंशाल्लाह मैं आपको अपने सब pets के नाम भी बताऊंगी। और ये देखिए आज हमारी फिंचेस ने मुझे हैरान ही कर दिया। जैसे ही मैं इनके पास मोबाइल लेकर खड़ी रही तो इन्होंने बिल्कुल भी अपने डाइट को नहीं खाया, पानी को नहीं पिया। डर डर के डर डर के बहुत थोड़ी देर बाद, काफ़ी देर मैं खड़ी रही तो फिर इन्होंने आकर खाना स्टार्ट किया। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो लाइक करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर कर दीजिएगा और मेरे इस चैनल minizoovlogs को subscribe भी कर दीजिएगा।
ये देखें, अभी मैं थोड़ी देर फिर मोबाइल उठाकर खड़ी हुई हूँ तो हमारी फिंचेस फ़ौरन से डर के दूर चली गई। पता नहीं शायद इनकी जगह चेंज हुई है या मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि हमारी फिंचेस ने हमसे क्यों डरना स्टार्ट कर दिया। और मिट्ठू को तो देखें, आज रोटी कुछ ज़्यादा ही अच्छी लगी है। मिलते हैं कल, अल्लाह हाफिज़।